मास्टर प्लास्टर सुनिल गवसकर IPL 2020 के टेलही कैपिटल्स के उपनर प्रिथवी शौ की बैटिंग से काफी खफा चल रहे हैं अस बात का खुलासा पूर्व क्रिकेटर और कमेंट्रेटर आकाश चोपडा ने अपने यूट्यूब चैनल पर किया है अकाश चोपडा ने अपने यूट्यूब चैनल पर ये कहा है कि प्रिथवी शौ जिस तरीके से नाकाम हो रहे हैं उससे मास्टर ब्लास्टर सुनिल गवसकर काफी नाराज है आकाश चोपना ने ये भी कहा कि नाकाम होने के बाद भी प्रिथवी शौ अपने खेलने का तरीका नहीं बदल रहे हैं उन्होंने पहली पांच पारियों में दो अर्धिशतक लगा कर इस सीजन में 189 रन बनाय थे प्रिथवी शौ के पिछले दो सीजन बतोर उपनर काफी अच्छा गया है IPL 2018 में प्रिथवी शौ ने 9 मैचों में 254 रन बनाय थे और उनकी स्ट्राइक रेट 153 रही थी साल 2019 के IPL में प्रिथवी शौ का स्ट्राइक रेट 133.71 है और रन 354 है प्रिथवी शौ IPL में 800 से ज्यादा रन बना चुके हैं और इनमें इनके 6 अर्ध चतक शामिल है पिछले सीजन 2019 में IPL में प्रिथवी शौ शौ शतक बनाने से मात्र एक रन से रह गए थे प्रिथवी शौ से स्टुनिल का वसकर का नाराज होना ये भी कारण है कि दली कैपिटल्स इस सीजन में पॉइंट स्टेबल में नमबर एक पर है और जिस तरीके से डली कैपिटल्स की ओपनिंग बैटिंग होनी चाहिए वो उस तरीके से नहीं खेल रहे हैं क्योंकि एक तरफ जहां शिखरदवन है वो अपनी उपनिंग बैटिंग में कमाल कर रहे हैं तो दूसरी तरफ प्रिथवी शौ अपने हवाई शौट खेल कर आउट हो रहे हैं आकाश चोपड़ा ने शिखरदवन की तारीफ करते हुए कहा कि धवन जिस तरीके से खेल रहे हैं वो काबिले तारीफ है जिस तरह से उन्होंने दो मैचों में दो शतक लगाए और वो भी नाबाद लोटे हैं वो बात काबिले तारीफ है वो एक ऐसे बल्लेबाज हैं जिन्होंने लगातार दो शतक मारे हैं और वो इस सीजन में सबसे ज्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजों की सुची में दूसरे पायदान पर भी हैं और ये रन बनाने के दौरान उनका स्ट्राइक रेट भी काफी अच्छा रहा है ख़बर पर आपकी क्या राय है ये हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा साथ ही देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी ख़बरों की अफडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा डिजिटल चैनल TV9 भारतवर्ष न्यूज और क्रिकेट का एक्स्क्लूसिव दोज हर रोज अभी सब्सक्राइब करिए TV9 भारतवर्ष का यूट्यूब चैनल लॉग अन करें IPL2020.tv9 भारतवर्ष.com पर जवाब दीजिए आसान से सवालों का और जीतिए धेर सारे नाम हर रोज पैनासोनिक इंडिया खास पादमती राइस और पी सेफ के गिफ्ट हैंपर्स